देखिए <clears throat> magnetic effect of current पे हमने बताया था थोड़ी कहानी, केवल कल कहानी हुई थी, है ना, सत्यनारायण भगवान की कथा जैसे होती है तो उसमें एक शुरुआत में जब होता है वो तो अब शुरू करते हैं, तो अब शुरू करने जा रहे हैं। देखिए ऑर्स्टेड साहब ने देखा कि जहाँ पर करंट होती है उसके चारों ओर एक magnetic field होती है। अच्छा, जहाँ करंट होती है वहाँ electric field होता है। जहाँ करंट होती है उसके चारों ओर electric field होता है कि नहीं होता है? अच्छा, ये मालूम है कैसे बता रहे हो? होता है। तो जहाँ करंट फ्लो होती है उसके चारों ओर electric field नहीं होता, क्योंकि electric field होने के लिए क्या चाहिए? एक चार्ज चाहिए। और करंट जिस सर्किट में फ्लो होती है उसमें नेट चार्ज कितना होता है? जीरो, उसमें चार्ज नहीं होता। भाई एक वायर आप जब लेते हो, एक वायर ये लोहे का वायर है, अब लोग समझते हैं मतलब प्लास्टिक का बता रहा लोहे का है, मान लेते हैं लोहे का, मानने में क्या दिक्कत, ये लोहे का वायर है, ये करंट मार रहा है हमको, पकड़े तो हैं हम, यानी इसमें नेट चार्ज कितना है? जीरो। तो जब आप बैटरी से इसको जोड़ देते हो तो क्या इसमें चार्ज आ जाता है? क्या होता है इसमें? इसमें केवल जो इसके, अच्छा इसमें देखिए, इसमें एटम्स हैं, इसके चारों इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे हैं। कुछ इलेक्ट्रॉन्स इसके ऐसे होंगे जो थर्मल एजिटेशन के कारण अपने एटम्स को छोड़ के बाहर चले गए होंगे, लेकिन रहेंगे उसी इसी वायर के अंदर ना, मतलब अपने एटम से वो बाहर चले गए, लेकिन एटम कैसा हो गया? पॉजिटिव। इलेक्ट्रॉन जब बाहर निकलेगा तो इलेक्ट्रॉन का चार्ज कैसा? नेगेटिव। और एटम कैसा हो गया? पॉजिटिव, लेकिन नेट चार्ज कितना है? जीरो। अभी हमने इसको इस एटम से बाहर थोड़ी किया, इस, इस तार के बाहर थोड़ी किया है, तो इस तार में नेट चार्ज कितना है? जीरो। तो बैटरी से जोड़ने पर क्या बैटरी इसको चार्ज देती है? नहीं। तो नेट electric field zero होता है, क्योंकि इसके अंदर नेट चार्ज नहीं है। ठीक है, हाँ magnetic field होता है, वो तो बात की बात है। तो ऑर्स्टेड साहब ने कहा कि भाई हमने बताया था कि भाई एक वायर उन्होंने लिया, ठीक है, और उस वायर को एक बैटरी से जोड़ दिया। जब बैटरी से जुड़ा तो इस वायर में करंट फ्लो होना शुरू हो गई। क्या बैटरी ने इलेक्ट्रॉन दे दिए इसको? बैटरी ने केवल उन वो जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ना उन्हीं को, हाँ, इन, एक अलाइन कर दिया कि एक डायरेक्शन में चलना शुरू, एक डायरेक्शन में ड्रिफ्टिंग करना, ड्रिफ्ट वेलोसिटी दे दी उन्होंने, ठीक है। तो हमने कहा जब करंट फ्लो हुई तो ये जो उन्होंने अपने पास एक मैग्नेटिक नीडल रखी थी उसमें डिफ्लेक्शन हो गया, ये बताया ना हमने। और जब इसकी पोलैरिटी चेंज कर दी थी उन्होंने तो हमने कहा था डिफ्लेक्शन की डायरेक्शन, लेकिन आखिर ये जो डायरेक्शन चेंज कैसे हम कर रहे हैं, नहीं कभी एरो को इधर लेके आते, कभी एरो, कैसे हम जानेंगे कौन सा नॉर्थ पोल होगा साउथ पोल, कैसे हम बनाएंगे इसको बंद कर दो, ठीक है। तो इसको बनाने के लिए एक नियम बनाया गया है, SNOW RULE। क्या रूल है? SNOW RULE है, S N O W, ठीक है, स्नो रूल बनाया गया है। इसका पहले समझिएगा मतलब क्या होता है। अगर मान लिया किसी वायर में करंट फ्लो हो रही हो, किसी वायर में करंट फ्लो हो रही हो, ठीक है, और किधर से किधर की तरफ, साउथ से नॉर्थ की तरफ फ्लो हो रही हो, ये ध्यान रखिएगा, इस वायर में करंट फ्लो हो रही है। इन्होंने तो एक आदमी बनाया हुआ, वो आदमी थोड़े हम बना पाएंगे। अगर एक आदमी अगर तैर रहा हुआ इस प्रकार से सर को नीचे रखे किए हुए, ठीक है, और उसके पैरों से करंट जो है एंट्री करे और सर से निकले, अब कहीं कहीं और से भी एंट्री कर सकती है, लेकिन आप पैरों से एंट्री कराओ तो कुल मिला के हम आदमी तो नहीं बनाएंगे, हम इसमें तार बनाए दे रहे हैं। साउथ से नॉर्थ की ओर करें और इसके नीचे आप यहाँ पर एक मैग्नेटिक नीडल रख दीजिए। नीडल वैसे अच्छी वाली किताबें बनी है, हम सस्ती वाली बनाए हुए हैं, ठीक है। तो इसमें south to north current flow हो रही है, ठीक है, और ओवर इसके ऊपर की ओर ये है, तो इसमें ये नॉर्थ पोल होता है और ये इसका साउथ पोल होता है, ये नॉर्थ पोल होता है, ये साउथ पोल होता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। इसमें जो पूरी कहानी मैं बता दे रहा हूँ कि वायर किधर हो, साउथ से नॉर्थ करंट फ्लो हो रही हो, ठीक है, और ओवर द निडल, मतलब ये वायर है कहाँ, ओवर द निडल, तो कहा गया it that it deflects toward the west, तो ये वेस्ट डायरेक्शन में डिफ्लेक्ट हो जाती है। ये निडल किधर डिफ्लेक्ट होती है, वेस्ट डायरेक्शन में। अब वेस्ट डायरेक्शन का मतलब जरा समझिएगा, पहले इसका मतलब समझ लीजिएगा, क्योंकि थ्री डी डायग्राम ये है, तार को ऐसे लटकाना पड़ेगा ना। अब देखो ये तार है, तो भाई ये तार है, और तार किधर है, साउथ से नॉर्थ की तरफ है। आपने उधर क्या माना है, नॉर्थ, इधर क्या माना है, साउथ। इंडिकेशन के हिसाब से जो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ का जब ज्ञान हमको कराया जाता है तो नियम उसमें क्या होता है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ के लिए क्या नियम बताया गया, इसको बंद कौन करेगा भैया? नियम ये बताया गया कि भाई जिधर सूर्य निकलता है उधर अपना मुंह करके खड़े हो जाओ, ठीक है। तो पीठ किधर होती है, वेस्ट, वेस्ट डायरेक्शन में। राइट हैंड किधर होता है, दक्षिण दिशा में, साउथ में, और लेफ्ट हैंड नॉर्थ डायरेक्शन, यही होता ना। मालूम है ईस्ट वेस्ट नॉर्थ? नहीं मालूम। ये देखो भैया, हम लोग बचपन से पढ़ते हैं, वो एक कहा, एक कविता के माध्यम पढ़ाया जाता था, भाई जिधर सूर्य निकलता है उधर आप मुंह करके खड़े हो जाइए तो उधर ईस्ट होता है, इधर वेस्ट होता है। जो आपका राइट हैंड है, दायां हाथ, वो होता है साउथ डायरेक्शन में, और ये नॉर्थ होता है। नहीं मालूम आपको? नहीं मालूम? आपने लड़कन का पढ़ी हो, कहीं पापा इधर कौन दिशा होई, पूरब, दक्षिण किधर होई, इधर।
ऐसे बता रहे हैं भैया, ना कटा दोगे तुम। <laughs> अब सुनिए ध्यान से, अब जरा इसको थ्री डी समझिएगा। ये तार किधर किधर तरफ है? साउथ से, मतलब ये सा-, ये नॉर्थ माना है ना, तो अपना हाथ इधर साउथ किया, ठीक है, ये साउथ होगा ना, इसकी बात नहीं कर रहा हूँ। और ये नॉर्थ तो मुंह किधर है हमारा है, ईस्ट की तरफ, और ये तो यानी कि अगर, अगर आप ये निडल ऐसे रखेंगे तो निडल वेस्ट डायरेक्शन में होगी, तो इधर चली जाएगी ना। ये कौन सा निडल का कौन सा सिरा जाएगा? नॉर्थ सिरा, जो जिसमें वो एरो बना होता है, इसलिए एरो वाला अंदर जा रहा है देखिए, ठीक है। तो ये स्नो रूल होता है। फिर समझिएगा, करंट साउथ से नॉर्थ, और करंट का वायर कहाँ है? Over the needle, then needle will deflect towards west, west direction में डिफ्लेक्ट होगी। इस डायग्राम को बना लीजिए अपनी जानकारी के लिए और स्नो रूल लिख लीजिएगा। स्नो, स्नो रूल में लिखिए ज़्यादा ध्यान से। इट इंडिकेट दैट, इसके लिए लिख लो नीचे, मैं बोल रहा हूँ पहले लिखिए। It indicate that if the current flows from south to north, if current flows from south to north and the wire is held over the needle, and the wire is held over the needle, then the north pole is deflected towards the west. अगर किसी तार में करंट, इंग्लिश में लिखना पड़ेगा समझे, साउथ से नॉर्थ में फ्लो हो और ये वायर निडल के ऊपर हो, ओवर द निडल, ठीक है, तो निडल किधर डिफ्लेक्ट होगी? Towards the west. इसको, इसको स्नो रूल कहा जाता है। <clears throat> ये जनरली भूल जाते हैं लोग, ध्यान से उतर जाता है, ठीक है, इसलिए ज़रा ध्यान समझिएगा। एस एन बोले तो south to north current, O बोले तो over the needle the wire is there, wire कहाँ पर है? निडल के ऊपर है, तो निडल किधर डिफ्लेक्ट होगी? वेस्ट डायरेक्शन में। तो जो हम उसमें डिफ्लेक्ट करा रहे थे ना, उसमें, अ, ऑस्टेड के एक्सपेरिमेंट में, तो देखना पड़ेगा कि निडल किधर डिफ्लेक्ट होगी, ठीक है। तो क्या बताया गया कि भाई जहां पर करंट होती है उसके चारों ओर magnetic field होता है। तो आखिर magnetic field कितना होता है, बना लिया इसको, magnetic field कितना होता है, इसके लिए ऑस्टेड ने कुछ नहीं बताया, क्योंकि ऑस्टेड जो है मैग्नेट का एक्सपेरिमेंट नहीं कर रहे थे, उन्होंने केवल ये ऐसा देखा और उन्होंने सबको बता दिया ऐसा होता है, और सब साइंटिस्ट कूद पड़े आकर के इस नियम में और अपने अपने नियम बनाए। तो नेक्स्ट है Biot-Savart's Law. Biot-Savart's Law, ये दो साइंटिस्ट हैं, Savart's Law.
देखिए Biot-Savart ने कहा, देखिए पहली चीज तो करंट फ्लो होने के लिए क्या-क्या चीजें जरूरी है। करंट फ्लो होने के लिए करंट होना जरूरी है और लेंथ होना जरूरी है। किसी वायर में लेंथ होनी चाहिए ना, करंट फ्लो कहाँ होगी जाकर के। तो Biot-Savart एक्चुअली में इसको लेकर के कुछ ऐसा नियम बनाना चाहते थे जैसे कूलाम साहब ने बनाया था। कूलाम ने क्या कहा था? कूलाम ने कहा था कि अगर एक चार्ज है एक जगह रख दिया जाए, स्टेशनरी रख दिया जाए, तो उसके चारों ओर एक इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट हो जाता है। उस इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होती है? E is equal to K Q upon R square. यानी कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो किसके प्रोपोर्शनेट होता है? चार्ज के। और इलेक्ट्रिक फील्ड इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है वन अपान आर स्क्वायर के। और ये जो one upon four pi epsilon naught है, यानी कि मीडियम की परमिटिविटी भी उस इलेक्ट्रिक फील्ड को अफेक्ट करती है। तो Biot-Savart ने कहा कि इसका मतलब चूंकि करंट फ्लो हो रही है मतलब चार्ज वहाँ भी है, तो magnetic field भी कुछ इसी तरीके से बन जाएगा। तो उन्होंने कहा magnetic field किस पर डिपेंड करना चाहिए? करंट पे करना चाहिए। अब करंट के लिए लेंथ चाहिए, तो उन्होंने एक करंट एलिमेंट लिया और उसकी लेंथ को क्या माना? डीएल। तो उन्होंने कहा बी ऐसा होना चाहिए और आर स्क्वायर के प्रोपोर्शनेट होना चाहिए, ऐसा Biot-Savart ने समझा। लेकिन जब कैलकुलेशन कर रहे थे थोड़ा बहुत इनको दिक्कत आई, ठीक है, तो उन्होंने थोड़ा चेंज किया। Biot-Savart ने कहा कि अगर मान लिया कोई भी, अ, करंट कैरिंग कंडक्टर है, नहीं कहीं भी करंट ऐसे कहीं भी फ्लो हो रही है, कैसा भी कंडक्टर हो सकता है, टेढ़ा मेढ़ा हो सकता है, ठीक है, और इसमें करंट फ्लो हो रही है और इसकी वजह से magnetic field निकालना है, ठीक है। तो उन्होंने कहा magnetic field के लिए हम क्या करें भाई, पूरे वायर के लिए अगर magnetic field निकालेंगे तो फिर तो अलग टेढ़ा मेढ़ा जा रहा है। अगर किसी पॉइंट पे magnetic field आप निकालना भी चाहोगे तो वायर के हर एक पॉइंट से वहाँ की डिस्टेंस चेंज हो रही है, ठीक है। तो वायर कुछ ज़्यादा सर्पिलाकार बन गया है, थोड़ा ही ऐसा बनाओ नहीं तो ज़्यादा, हाँ मतलब देखने बड़ा अजीब लगेगा ना, तो खतरनाक टाइप लग रहा है। तो उन्होंने कहा एक छोटा सा हम इस वायर को इतना छोटा ले लें कि उसे छोटा पॉसिबल ना हो, लेंथ तो लेनी पड़ेगी क्योंकि करंट को फ्लो कराना है, तो छोटे से पार्ट में फ्लो कराओ। इस वायर की लेंथ जीरो ले लो, और जीरो लेंथ के लिए इस्तेमाल किसका किया जाता है? डीएल। डीएल का मतलब क्या होता है कैलकुलस में? Very very small tends to zero, ठीक है। और इसमें करंट कितनी फ्लो हो रही है, इसकी लेंथ कितनी ली उन्होंने? डीएल। डीएल का कंसेप्ट मालूम है ना आपको। और इसमें करंट कितनी फ्लो हो रही है? आई। तो I DL जो होगा वो क्या कहलाएगा? एक करंट एलिमेंट है, करंट एलिमेंट है। हिंदी में क्या कहेंगे?
है, धारा अवयव, ठीक है, ये करंट एलिमेंट है और इसकी वजह से एक पॉइंट पे magnetic field निकालना है। ये पॉइंट यहाँ बना देते हैं, इसकी वजह से इस पॉइंट पे magnetic field निकालना है आर डिस्टेंस पे। तो उन्होंने कहा था magnetic field at the point P जो है, चूंकि वेरी स्मॉल एलिमेंट लिया है तो वेरी स्मॉल magnetic field होगा, तो magnetic field at P, magnetic field at P, पहली बात उन्होंने कहा कि it is proportional to the length. जितना ज़्यादा लेंथ लोगे उतना ज़्यादा करंट ज़्यादा होगी, सिंपल सी बात है। या आप करंट एलिमेंट ले लो। तो उन्होंने कहा जो magnetic field बी पे है ना, पी पॉइंट पे, that is proportional to the length of this conducting wire. इस वायर की लेंथ के प्रोपोर्शनेट होती है। लेंथ कितनी ली उन्होंने? स्मॉल लेंथ, क्योंकि वो कूलाम के हिसाब से बना रहे थे ना, तो कूलाम ने कहा था कि चार्ज कहाँ होना चाहिए, एक पॉइंट पे होना चाहिए। अब करंट को तो पॉइंट पे रख नहीं सकते, करंट को फ्लो कराने के लिए तो चार्ज को चलाना पड़ेगा ना, और चलाने के लिए कैसे चलाओ, थोड़ा तो जगह देनी पड़ेगी, तो वही लेंथ उन्होंने डीएल मानी। दूसरा उन्होंने कहा it is proportionate to the current in the conductor. ये जो लाइन, ये जो लेंथ एलिमेंट है इसमें जो करंट फ्लो हो रही है इसके प्रोपोर्शनेट होता है। और तीसरी चीज़ उन्होंने कहा कि इस कंडक्टर और इस पॉइंट को मिलाने वाली जो लाइन है उसके बीच जो एंगल है होता है उसके साइन के प्रोपोर्शनेट होता है, ठीक है, क्योंकि थीटा चेंज होता रहेगा हर, हर एक पॉइंट पे, हमने इसीलिए वो टेढ़ा मेढ़ा बनाया था, थीटा भयंकर रूप से चेंज होगा, तो ये magnetic field होगा। और धीरे धीरे क्या होगा, अब इसकी वजह से निकालोगे तो थीटा चेंज हो जाएगा ना, आर भी चेंज, चेंज हो जाएगा। तो इस प्रकार से सबकी वैल्यू निकाल के उठा के क्या कर दोगे, ऐड कर दोगे, तो नेट magnetic field निकल आएगा। तो dB is equal, dB proportionate क्या होगा, I dl। अच्छा एक चीज और तो लिखना भूल गए, dB proportionate one upon R square, ये इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करता है। तो जब सबको मिलाया गया तो आ गया I D L sine theta upon R square. इसको जब कैलकुलेट किया गया और प्रैक्टिकली में वहाँ चेक किया गया होगा, कोई कोई भी उसका सिस्टम चेक करने का magnetic field का होता होगा, तो देखा ये वैल्यू थोड़ा डिफर कर रही थी। जब कोई चीज़ डिफर करती है तो वहाँ एक कांस्टेंट इंट्रोड्यूस किया जाता है। जैसे आप मान लीजिए कहीं पर फोर्स आपको निकालना है और आपके कैलकुलेशन के हिसाब से फोर्स कितना आ रहा है, पाँच न्यूटन, और प्रैक्टिकली देख रहे हैं तो दस न्यूटन आ रहा है। आपने वैल्यू चेंज की फोर्स निकालने के लिए जो भी चीज़ें हैं, मास मान लीजिए M one M two upon R square ले लीजिए आप, आप ग्रेविटेशन ले लीजिए, और आप फोर्स निकाला, आपने देखा सत्तर न्यूटन, वहाँ पर आ रहा है एक सौ चालीस न्यूटन। तो रूल्स तो आपका फॉलो हो रहा है, लेकिन बार बार टू जो है वो दो गुना हो जाता है वैल्यू वहाँ। तो हम क्या करते हैं, यहाँ कांस्टेंट इंट्रोड्यूस करते हैं और उसकी वैल्यू क्या ले लेते हैं। तो ये कांस्टेंट लेने का तरीका, नींद आ रही क्या?
मतलब हम अगर वैलिड करें तो हम ले सकते हैं अपने आप से।
वो अपने आप ले सकते हैं, ठीक है। तो देखिए <clears throat> जब इन्होंने कहा ये वैल्यू नहीं आ रही थी तो उन्होंने कहा इसका मतलब मीडियम ने गड़बड़ कर दिया, मीडियम की परमिएबिलिटी, जैसे वहां पर क्या था परमिटिविटी, इलेक्ट्रिक फील्ड को क्या करता है मीडियम, कट कर देता है, ये मीडियम की परमिटिविटी है, ठीक है, विद्युतशीलता, ये चुंबकशीलता होगी। तो यहाँ कांस्टेंट आ गया mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square, ठीक है। जहां पर म्यू क्या है बाद में लिखता हूं मैं। अच्छा, mu naught upon four pi, एक मिनट लिख दीजिए, वेयर म्यू नॉट जो है उसको कहते हैं permeability, permeability of free space, free space की ये परमिएबिलिटी है। और म्यू नॉट की जो वैल्यू होती है वो होती है four pi into ten power minus seven, और यूनिट जो होती है वो किताब से चीटिंग करके लिखेंगे, कहाँ लिखी है, tesla metre ampere inverse, tesla metre ampere inverse. देखो ये आई कहाँ से, magnetic field की जो यूनिट है वो टेस्ला होती है, तो समझ लीजिए जरा, इसकी टेस्ला हो गई है ना, आर स्क्वायर इधर लेके आओ तो टेस्ला हो गई, और आर स्क्वायर मल्टीप्लाई में आ क्या हो गया, मीटर स्क्वायर हो गई। यहाँ पे आओ, आई अपान में आएगा, इधर देखिए आई अपान में आएगा तो आई की यूनिट क्या हो जाएगी, एम्पियर हो जाएगी। डी एल अपान में आएगा, डी एल की क्या हो जाएगी, मीटर हो जाएगी, मीटर मीटर कैंसिल हो जाएगा, तो टेस्ला मीटर एम्पियर इनवर्स। हमने म्यू नॉट की वैल्यू लिखी है, ज़्यादातर mu naught upon four pi की वैल्यू लिखी होती है, ठीक है, ten power minus seven tesla metre ampere inverse, ठीक है। तो ये आपका बायोसेवर्ट्स, कुछ लोग Biot-Savart's Law बोलते हैं, और ठीक है वो, अब हम तो उसमें थे नहीं जब इनको इनकी अम्मा का बुलाती थी, तो बायोसेवर्ट्स ही आप याद करो क्या किया जाए। देखिए परमेबिलिटी और परमिटिविटी में कोई अंतर नहीं होता है, लेकिन दोनों की अगर एक ही नाम दे देंगे, ठीक है भाई, प्रशांत मतलब लड़का, निशांत मतलब लड़का, और सबका प्रशांत, जब निशांत भी लड़का है तो उसको निशांत कहो, तो सबका निशांत कह दो, नाम चेंज करना पड़ेगा ना भाई। देखिए जब मैग्नेटिक लाइंस यहाँ से निकली होंगी, इधर देखिए इस पॉइंट पे magnetic field चाहिए, क्या रास्ते में कुछ आपने को रखा हुआ नहीं, ये तो एयर है, तो हमें जितना magnetic field चाहिए उतना नहीं मिल रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, मीडियम ने मैग्नेटिक लाइंस को एब्जॉर्ब कर लिया, ठीक, वो उसकी पर, परमिट करना वो है वही चीज़ परमिटिविटी, लेकिन वो एक ही नाम दे दोगे हर जगह तो फिर अब आप कहेंगे इलेक्ट्रिक यहाँ भी चार्ज है, वहाँ भी चार्ज था, यहाँ पे चार्ज चलना शुरू करेगा तो नाम क्या हो गया, करंट, तो बोले उसको भी आप ई दो, तो सबका एक ही नाम दे दोगे तो फिर चेंज करना पड़ेगा ना, इसलिए ऐसा नहीं किया गया, ठीक है। अब देखिए, अब ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, magnetic field कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है। अब इसको वेक्टर इसे बनाया कैसे जाए? देखो ये डीएल है ना और ये आर है, आर और डीएल के बीच एंगल कितना है? थीटा, तो दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट लगेगा, A cross B A B sine theta होता है। तो यहाँ तो आर होना चाहिए ना ऊपर, तो हम क्या करेंगे, हम अगर इसको लिखते हैं D B is equal to mu naught I D L cross R और नीचे आर से डिवाइड करते mu naught upon four pi. तो ये वेक्टर फॉर्म में लिखने का तरीका है, I D L cross R. Actually में देखिए I D L को एक साथ लिखा जाता है, तो इसको हम करंट एलिमेंट कह देते हैं। वेरी वेरी स्मॉल एलिमेंट में बहने वाली करंट, उसका नाम दे दिया हमने करंट एलिमेंट। तो I D L cross R upon R cube. Confuse मत होइएगा, यहाँ पर आर स्क्वायर है या आर क्यूब है वेक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए। तो इसको ओपन करेंगे तो ये यही आएगा, आर स्क्वायर ही आएगा। अब जरा देखिएगा हम इसकी डी बी की डायरेक्शन क्या देते हैं, तो क्रॉस प्रोडक्ट में डायरेक्शन देने का जो तरीका था, ए क्रॉस बी बराबर ए बी साइन थीटा, क्या तरीका बताया गया कि ए क्रॉस बी में अगर करना है तो ए की तरफ अपने दाएँ हाथ की यानी राइट हैंड की हथेली फैलाइए और ए डायरेक्शन में आप अपनी हथेली को करिए और बी डायरेक्शन में इसको उंगली मोड़ दीजिए। तो जो अंगूठा होता है ये डायरेक्शन ऑफ रिजल्टिंग फील्ड, मतलब जो ए क्रॉस बी की डायरेक्शन उसको रिप्रेजेंट करेगा। अब यहाँ दिक्कत है थ्री डी डायग्राम है, अगर ऐसे वायर कर देते, ठीक है, तो हम ऐसे करते और आर की तरफ हथेली से मोड़ देते, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्रॉस से न करिए, magnetic field को डायरेक्शन बताने के लिए हमने कई रूल बताए थे, उसमें से सबसे सस्ता वाला जो रूल था राइट हैंड पाम रूल। दोनों रूल हम बता सकते हैं। देखो राइट, हम सभी रूल से बताए दे रहे हैं। Right hand palm rule number one क्या कहता है बताएँ भाई साहब।
सर करंट की डायरेक्शन अपने को थंब रखना है और जहाँ पे magnetic field बन रही हो उधर से करना है।
हाँ, यो क्या कर रहे हो, पाम ऐसे होत है, उंगली काहे मोड़े दे रहे हो, उंगली मोड़ दो तो मुट्ठी बन जाई।
नहीं नहीं।
पाम के लिए जरूरी है कि उंगली फैली रहे, ठीक है। हमने कहा क्या कहा था, अपने राइट हैंड के अंगूठे को करंट की डायरेक्शन में रखिए और इन उंगलियों को उस पॉइंट की तरफ रखिए जिधर magnetic field निकालना है। तो magnetic field हथेली के परपेंडिकुलर अपवर्ड, ये नॉर्थ पोल होता है। अब ये अंगूठा, ये करंट ऊपर फ्लो हो रही ना ये, तो ये अंगूठा और ये, ये पॉइंट इनवर्ड आ रहा है, तो यहाँ magnetic field क्या होगा, इनवर्ड डायरेक्शन में होगा, ठीक है। अच्छा, अगर ये पॉइंट इधर होता तो, अगर मान लीजिए ऐसे पॉइंट होता तो यहाँ पर क्या है, ये अंगूठा, ये हथेली, ये पॉइंट ऊपर की ओर है, तो यहाँ पर आउटवर्ड होता, ठीक है। बोले ठीक है मान लेते हैं। अब आप भाई साहब राइट हैंड स्क्रू रूल लगाओ। अब राइट हैंड स्क्रू देखिए, राइट हैंड हमने एक वो बताया था थंब रूल, सुनिए ध्यान से। आपने इस वायर को पकड़ा ऐसे, आपकी उंगलियाँ किधर जा रही हैं, ऐसे इसको कर्ल कर रही हैं, तो magnetic field पहले किधर की तरफ जाएगा, अंदर तरफ, फिर बाहर निकलेगा। अब देखो जरा, ये इस पॉइंट को देखिए, इसमें magnetic field अंदर जा रहा है, अगर इस पॉइंट की तरफ आओ घूम करके तो बाहर निकल रहा है, ठीक है। तो वो भी आप कर सकते हो कि magnetic field यहाँ अंदर गया, यहाँ बाहर निकल आया, ठीक है। तो ये Biot-Savart's Law है, नोट करिए इसको। यहाँ एक नोटिंग लगा देते हैं, जरा समझने की कोशिश करो। एक नोट, अगर थीटा जीरो कर दें हम, पहली बात अगर थीटा हम जीरो कर दें, जीरो करने का मतलब हम कहाँ पे पहुंच गए, इस वायर के ऊपर ही कहीं हो गए। थीटा जीरो का मतलब क्या होता है, ये पॉइंट घूम फिर के कहाँ पर आ गया, इस वायर के ऊपर, तो वहाँ magnetic field कितना होता है, जीरो होता है। इस वायर के ऊपर magnetic field नहीं होगा, चारों तरफ होगा लेकिन इसके ऊपर magnetic field नहीं होगा। और दूसरी बात, अगर थीटा 90 कर दे तो 90 पे आप जानते हैं साइन 90 की वैल्यू मैक्सिमम होती है, तो वहां पर जो बी की वैल्यू होगी वो मैक्स हो जाएगी। जो भी वैल्यू आती है निकाल लेंगे, mu naught upon four pi I D L upon R square, तो ये मैक्सिमम वैल्यू आपको मिलेगी, ठीक है। तो ये ध्यान रखिए, किसी वायर पे अगर करंट फ्लो हो रही है तो उस वायर के अलोंग, वायर के ऊपर मतलब अगर कोई सीधा वायर होता और इसके अलोंग कोई भी पॉइंट आप लेते तो वहां magnetic field कितना होता, जीरो होता। अगर मान लिया वायर छोटा ही सा आपने ले लिया, और छोटा ही तो ले रहे हैं आप, यहाँ पर आपने क्या किया है, एक लाइन एलिमेंट ले रहे हैं इसका करंट एलिमेंट, तो इस लाइन के अलोंग magnetic field जीरो होगा, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट है कि भाई कूलम्ब्स लॉ को से इंस्पायर्ड होकर के इन्होंने इसको बनाया था, तो कूलम्ब्स लॉ से इसको कंपेयर भी कर दिया जाए, तो comparison of Biot Savart law by Coulomb's law, यानी हम Biot Savart's law versus Coulomb's law, Coulomb's law, Coulomb's law field, Coulomb's law का मतलब फोर्स का नहीं, फील्ड का। आप जानते हैं by Coulomb's law, Coulomb's law के हिसाब से जो मैग्नेट electric field होता है किसी पॉइंट पर, डीई, स्मॉल ले लो तो स्मॉल ही ले लेते हैं ना, इन्होंने स्मॉल करंट माना है तो हमने उतने ही करंट पे छोटी छोटा सा चार्ज ले लिया। मान लेते हैं कि इतना इतना स्मॉल करंट एलिमेंट है कि बिल्कुल पॉइंट समझ लीजिएगा, तो वहाँ चार्ज रखा हुआ है। तो कूलम्ब्स लॉ के हिसाब से electric field का फॉर्मूला क्या होगा, one upon four pi epsilon naught D Q upon R square, और by Biot Savart's law, Biot Savart's law, उस जो छोटा सा करंट एलिमेंट है उसकी वजह से जो magnetic field होगा डीबी, वो होगा mu naught upon four pi I D L Sine theta upon R square. तो अगर इन दोनों नियमों को कंपेयर करें तो मैं लिख नहीं रहा हूँ, मैं हल्का सा हवा में बातें कर रहा हूँ। तो पहली चीज़ तो आप देखिए दोनों इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करते हैं, यानी कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो कर रहा है और जो magnetic field है वो भी इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो कर रहा है। ये तो सिमिलरिटी होगी जाकर के। दूसरी बात है इसमें तो दूसरा नियम है कि principle of superposition, principle of superposition दोनों जगह एप्लीकेबल है। आप सोचे होंगे ये तो बड़ा कठिन वर्ड है, सुपरपोजिशन का मतलब सुपर मार्केट तो सुने थे, ये सुपरपोजिशन कहाँ से आ गई? प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन क्या होती है कि जैसे आपने क्या इसमें एक करंट एलिमेंट लिया था ना, जो वायर जिसमें आप करंट फ्लो करा रहे थे वो क्या आपने लिया था, वेरी स्मॉल लेंथ लिया था, तो क्या उतना ही बड़ा वायर था? वायर तो बड़ा था। तो अगर अलग-अलग पॉइंट्स अलग-अलग करंट एलिमेंट जोड़ दीजिए और नेट magnetic field निकाले तो उनको ऐड कर दोगे आप, यानी कि आप नेट इलेक्ट्रिक फील्ड निकालने के लिए क्या करोगे, यही इलेक्ट्रिक फील्ड पे आप करते थे। अगर Q one Q two Q one Q two Q three Q four Q five बहुत सारे चार्जेस हैं और वो किसी एक पॉइंट पे जाके इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट कर रहे होते हैं, तो आप नेट इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल लेते हैं उसका, सबको उठा के वेक्टोरियली प्लस कर देते हैं वेक्टर मेथड से। वेक्टर मतलब डायरेक्शन चेंज होने पर उसका साइन बदल देते हैं। वैसे यहाँ पर भी होता है कि भाई आपने लाइन एलिमेंट लिया डीएल, ये डीएल, ये डीएल, ये डीएल, ये सबको उठा के ऐड कर दो तो नेट magnetic field मिल जाएगा। तो ये सुपरपोजिशन लॉ को फॉलो करता है, ठीक है। और ये दोनों ही लॉन्ग रेंज फोर्स होते हैं, दूर तक ये अप्लाई होते हैं। जैसे वैसे जैसे gravitational force long range force होता है, बहुत दूरी तक जो है लगता है, वैसे ये भी लॉन्ग रेंज फील्ड भी है, लॉन्ग रेंज फोर्स भी है, ठीक है। उसमें कोई कंपेरिजन नहीं किया गया है, किसमें किसमें दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, दोनों अकेले दोनों का मतलब ही नहीं है, ठीक है। पति पत्नी में स्ट्रांग कौन होता है, वैसे इनका समझ लो हस्बैंड वाइफ, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर, जहां हुई वहां हुई नहीं, जहां हुई वहां हुई नहीं, और दोनों साथ है, दोनों साथ भी रहते हैं। तो एक्चुअली वे इलेक्ट्रिक और magnetic field अलग अलग होते ही नहीं। जहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज होता है वहाँ magnetic field अपने आप डेवलप हो जाता है, और जहाँ magnetic field चेंज होता है वहाँ इलेक्ट्रिक फील्ड अपने आप डेवलप हो जाता है। दोनों एक साथ चलते हैं, जिसको कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। तो इनको अलग अलग तो आप समझिए ही नहीं, अलग अलग है, ठीक है।
वो अलग अलग तो समझ नहीं। जैसे हमारे एक मित्र थे, वो किसी दूसरे के घर में गए, उनमें वाइफ हस्बैंड वाइफ का झगड़ा होता होगा, तो वो समझे हम इनके मित्र हैं, तो वो वाइफ को, अच्छा वो उनके साथ इस बाइक से जाते थे, अपनी वाइफ को उनको कहते आओ तुम्हें नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए, और ऐसा नहीं होता, आपको डांट चले आए। उनको नहीं मालूम ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, तुम बीच में कहाँ पिल गए आकर के, परमिटिविटी या मीडियम। और जैसे वो निकले, समझो मैंने समझा दिया, वाइफ ने कहा सुनो कल से अगर तुम इनके साथ बाइक से गए तो घर ना आना। दूसरे दिन फ़ोन किए, भाई चलना है, बोले नहीं हम भाई <laughs> बस से आएंगे। बोले क्यों? अरे बोले बस ठीक है, आओ पिलो जा करके। अरे वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, तुमको लगता है वो अलग अलग है, इसलिए ज़्यादा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में हाँ उंगली मत करिए, ये दोनों एक ही हैं, ठीक है। दूसरी बात जो इस, इसमें जो डिफरेंस है वो एक आ गया कि करंट एलिमेंट जो यहाँ पर है जिसकी वजह से magnetic field क्रिएट होता है, ये वेक्टर एलिमेंट ले जाता है। करंट एलिमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है, और जबकि जो चार्ज होता है वो एक पॉइंट चार्ज होता है, वो एक स्केलर क्वांटिटी ली जाती है, ठीक है। तो ये इस डिसिमिलरिटी है और ज़्यादा कोई सिमिलरिटी डिसिमिलरिटी इसमें है नहीं, तो ये आता भी नहीं है, वो ऐसे लिखा था तो मैंने बता दिया है, किताब में लिखा था इसलिए हमने बता दिया, ठीक है। तो ये आपका Biot-Savart's Law है, ठीक है। लोगों को नींद आ रही है, बड़ा इसलिए बड़ा <laughs> ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, इसके फिजिक्स, फिजिक्स अंदर जा रही, अब फिजिक्स अंदर जाए या तो ऑक्सीजन अंदर जाए, अब इतना ज़्यादा एरिया फिजिक्स घेरती है कि ऑक्सीजन अंदर जाती नहीं, तो फिर आ, बड़ा खींचना पड़ता है ना, क्या बताएं। अच्छा नौकरी सबको आई एस चाहिए कि जैसे मतलब थोड़ा बड़े हों, गवर्नमेंट देखिए अरे आप, आप उन्नाव के डीएम, एग्जाम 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 मत दीजिए, हाँ, आप एग्जाम एग्जाम मत दीजिए, पढ़ने लिखने क्या होता है, कुछ नहीं करना। सुनिए ध्यान से जरा, म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट की बिरादरी पहचानिए कहाँ पर पाए जाते हैं। तो हम जानते हैं, वी नो दैट, हमने रिलेशन निकालने जा रहे हैं, we know that one upon four pi epsilon naught की वैल्यू होती है nine into ten to power nine. यहाँ यूनिट प्रूफ करेगी कि इसकी यूनिट क्या होगी, और वही है इसको प्रूफ करके लाएगी भी। देखिए ध्यान से, इसकी यूनिट क्या होती है बताएंगे, कोई बताएगा इसकी यूनिट क्या होती है? इस पूरे की यूनिट क्या बताई गई थी? न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलम स्क्वायर, ये हम जानते हैं, ठीक है। अच्छा, अगर मैं इसको फोर पाई एप्सिलॉन नॉट कर देता हूँ तो ये पलट जाएगी value, nine into ten to power nine one upon, और ये आएगा कूलाम स्क्वायर पर न्यूटन मीटर स्क्वायर। अच्छा, ये पहली बात है, क्यों पलटा अभी हम बता रहे हैं। And mu naught upon four pi की वैल्यू क्या होगी? टेन टू पावर माइनस सेवन। अब दिक्कत है ना, टेस्ला से काम नहीं चलेगा, क्योंकि टेस्ला जो है ना वो दिक्कत क्रिएट करेंगे, क्योंकि टेस्ला और जब कूलाम, जब न्यूटन रखेंगे, टेस्ला रखेंगे, हमको ऐसा ही सिस्टम मालूम है ना, तो टेस्ला को थोड़ा चेंज करते हैं, magnetic field का और एक यूनिट निकालते हैं, क्योंकि फार्मूला तो एक ही बताया गया। देखिए magnetic field का एक फार्मूला आगे पढ़ेंगे, एफ बराबर बी आई एल।
तो बी बराबर क्या होगा, F upon I L. Magnetic field का एक और यूनिट होता है न्यूटन पर एम्पियर मीटर, वो फिलहाल याद कर लीजिएगा। तो इसको क्या लिखेंगे, बी बराबर क्या आपने लिखा है, म्यू नॉट अपान, एक मिनट, इसकी यूनिट क्या बताई गई उसे बनाते हैं अभी। इसकी यूनिट क्या बताई गई है, टेस्ला, पूरा बोलिए ना, tesla metre ampere inverse, tesla metre ampere inverse, ठीक है। टेस्ला क्या क्या ले सकते हैं आप, न्यूटन पर एम्पियर मीटर। तो इसको, इसको और लिखा जा सकता है ten power minus seven, tesla क्या लिखेंगे, न्यूटन पर एम्पियर मीटर, ऊपर मीटर, ये एम्पियर नीचे आएगा, तो इसको क्या लिख सकते हैं आप, ten power minus seven newton पर एम्पियर स्क्वायर लिख सकते हैं। आप डायरेक्ट लिखेंगे इसको न्यूटन पर एम्पियर स्क्वायर, ठीक है। वो तो हमने बनाने के लिए आपको बताया, ठीक है। तो आप ये नहीं लिखेंगे, आप डायरेक्ट लिख देंगे न्यूटन पर एम्पियर स्क्वायर, यहाँ नहीं लिखेंगे आप कुछ, बहुत सारे नहीं लिखने हैं। तो इसकी यूनिट एक और आ गई, न्यूटन पर एम्पियर स्क्वायर। अब जरा देखिए ध्यान से, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्योंकि four pi four pi cancel हो जाएगा, इसीलिए इसको पलटा गया था, या तो इसको पलटते हम। तो multiplying equation one and two, multiplying equation one and two, जब दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो इधर क्या आएगा, four pi epsilon naught into mu naught upon four pi. यहाँ वैल्यू क्या आएगी, यहाँ आएगी one upon nine into ten power nine, multiply कर रहे हो ना, into ten power minus seven. जरा यूनिट को भी मल्टीप्लाई करिए, यहाँ है coulomb square पर न्यूटन मीटर स्क्वायर और यहाँ पर है न्यूटन पर एम्पियर स्क्वायर, ठीक है। जरा यहाँ तक पहुँचिए, यहाँ से न्यूटन न्यूटन कैंसिल हो जाएंगे। कूलाम को क्या लिख सकते हैं आप, अरे फार्मूला नहीं लिख रहा हूँ भाई साहब, मैं यूनिट की बात कर रहा हूँ। ये कट गया तो ये तो आ गया आपका ऊपर mu naught into epsilon naught. इधर देखिए ये आ-, अच्छा टेन पावर माइनस सेवन को नीचे ले जाओ तो one upon nine into ten power eighteen हो जाएगा, नौ सात सोलह, सिक्सटीन। देखिए कूलाम को लिख सकते हैं क्यू बराबर I T, यानी इसका यूनिट क्या हो जाएगा, एम्पियर स्क्वायर सेकेंड स्क्वायर ने अपान I T और अपान मीटर स्क्वायर एम्पियर स्क्वायर, ये कैंसिल हो गया। अब जरा देखिए ध्यान से, पहले इसको देखिए, इसको मीटर पर सेकंड का स्क्वायर लिख सकते हो नीचे डिनोमिनेटर में, नहीं लिख सकते हो, तो इसको क्या लिख सकते हो, three into ten power eight का स्क्वायर, ये सी स्क्वायर हो गया।
ये वेलोसिटी का स्क्वायर हो गया ना, और ये वेलोसिटी के स्क्वायर की यूनिट भी है, तो स्पीड ऑफ लाइट हो गई, यानी ये वन अपान सी स्क्वायर हो गया। तो सी बराबर क्या आएगा, one upon under root mu naught into epsilon naught. ये आपका स्पीड ऑफ लाइट और म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट में रिलेशन है। अब आप कहेंगे ये इसमें कहाँ से घुस गया करके, अरे भाई लाइट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, इसका मतलब लाइट जब चलती होगी तो उसकी स्पीड को कंट्रोल कौन करता होगा, मीडियम की परमिटिविटी और मीडियम की परमिबिलिटी कंट्रोल करती होगी, नहीं करती होगी। भाई अगर आप लाइट, लाइट का मतलब लाइट मत समझिए, इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक वेक्टर चल रहे हैं और मीडियम क्या करेगा, उसको कम ज़्यादा करेगा, जिसका मतलब ये इसको कंट्रोल करेगा। तो ये एक रिलेशन होता है, इंपॉर्टेंट रिलेशन है, ठीक है, सो कर लीजिएगा।